हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RATHORE CLASSES में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 8 की प्रखर 2 जो कार्यपुस्तिका दे रखी है, इस ब्रिज कार्यपुस्तिका, इसका हम कार्यपत्रक 37 पढ़ेंगे। कौन सा कार्यपत्रक पढ़ेंगे? 37 पढ़ेंगे। और इस कार्यपत्रक के अंदर आप संख्याओं के गुणज को लिख सकने की जो क्षमता है या दक्षता है वो आप हासिल कर पाएंगे। आइए इसको हल करते हैं। पहला प्रश्न है, दी गई संख्याओं में 3 के गुणजों पर गोला लगाएं। 3 के गुणजों पर गोला लगाना है। ये गोले मैंने लगा रखे हैं। जैसे कि 3 का पहाड़ा बोलते हैं तो उसके अंदर 3 आते हैं, ये 3 है, फिर 6, ये भी 3 का गुणज है, फिर 9, ये भी 3 का गुणज है, फिर 12, ये भी 3 का गुणज है, 15, 18, 21, 24, 27 और 30 तक तो है। आगे और 3 3 जोड़ते जाओ आप, 30 में 3 जोड़ेंगे 33, ये 3 का गुणज है, 3 और जोड़ोगे 36, ये 3 का गुणज है, 3 और जोड़ोगे तो 39, ये 3 का गुणज है, आगे 3 और जोड़ोगे तो च-, 42, ये 3 का गुणज है, वापस 3 और जोड़ोगे तो 45 भी 3 का गुणज है, इसमें 3 और जोड़ोगे तो 48, ये 3 के गुणज है। अब और 3 जोड़ोगे तो 51 आ जाएंगे जो इसमें है नहीं। यानी कि ये जो संख्याएं हैं 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45 और 48, ये सारे 3 के गुणज हैं। वैसे ही इसका दूसरा प्रश्न कह रहा है कि दी गई संख्याओं में 4 के गुणजों पर गोला लगाए। जैसे 3 के लगाया था वैसे ही 4 के गुणजों पर लगाना है। तो 4 का गुणज पहला तो 4 है ही, पहला 4 का गुणज 4 है, फिर 4 जोड़ेंगे तो 8 आते हैं, फिर उसमें 4 जोड़ेंगे तो 12 आते हैं, फिर उसमें 4 जोड़ते हैं तो 16 आते हैं, फिर उसमें 4 जोड़ते हैं तो 20 आते हैं, फिर 4 जोड़ते हैं तो 24 आते हैं, फिर 4 जोड़ते तो 28 आते हैं, फिर 4 जोड़ते हैं तो 32 आते हैं, फिर 4 जोड़ते हैं तो 36 आते हैं, फिर 4 जोड़ते हैं तो 40 आते हैं, फिर 4 जोड़ते हैं तो 44 और उसके बाद 48 और उसके बाद 52 आते हैं जो इसके अंदर है नहीं। यानी कि इस प्रश्न का जो उत्तर है इसके अंदर 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 और 48, ये सारे 4 के गुणज हैं। आगे थोड़ा प्रश्न अलग है। इसमें अब ये पूछ रहा है कि 3, 4 और 6 के समान गुणजों का गुणजों पर सही का निशान लगाना है, जिसमें 3 का भी भाग जाता हो, 4 का भी भाग जाता हो और 6 का भी भाग जाता हो, ऐसी संख्या पर हमें सही का निशान लगाना। तो सबसे छोटी संख्या जैसे कि हम देखते हैं 1 के अंदर किसे भाग नहीं जाता है, 3 के अंदर 3 का जाता है लेकिन 4 का और 6 का नहीं जाता, फिर 4 में 4 का जाता है लेकिन 3 और 6 का नहीं जाता है, फिर 5 में तो जाएगा ही नहीं, छः के अंदर तीन और छः का जाता है लेकिन चार का नहीं जाता है। वैसे ही आठ के अंदर चार का जाता है लेकिन तीन और छः का नहीं जाता है। नौ में केवल तीन का जाता है, दस में किसी का नहीं जाता है, ग्यारह में नहीं जाता। बारह के अंदर देखो आप, बारह के अंदर तीन का भी जाता है, तीन का पहाड़ा चार बार बोलते हैं तो बारह आते हैं। वैसे ही चार का पहाड़ा तीन बार बोलते हैं तो बारह बारह आते हैं और छः का पहाड़ा दो बार बोलते हैं तो बारह आते हैं। यानी कि सबसे छोटी संख्या जो है तीन, चार और छः का जो गुणज है सबसे छोटी संख्या बारह है। तो हम बारह के गुणज देख सकते हैं जिसमें तीन, चार और छः के समान गुणज होंगे। तो सबसे छोटा बारह है तो बारह का पहाड़ा बोल लो, बारह के अलावा और कौन कौन आ जाएगा? चौबीस, यानी बारह दूना चौबीस, यानी चौबीस के अंदर भी तीन, चार और छः तीनों का भाग जाएगा। फिर बारह तिया छत्तीस, छत्तीस में भी तीन, चार और छः तीनों का भाग जाएगा। फिर बारह चौक अड़तालीस, इसके अंदर भी तीन, चार और छः तीनों का भाग जाएगा। यानी कि इस प्रकार हमें बारह, चौबीस, छत्तीस और अड़तालीस ये चार संख्याएं इसमें से प्राप्त हो रही हैं जिनके अंदर तीन, चार और छः सभी के गुण जाए, सभी के भाग जाएंगे, यानी कि ये तीन, चार और छः के समान गुणज हैं। अब चलते हैं प्रश्न संख्या चार में। प्रश्न संख्या चार कह रहा है दी गई संख्याओं के जो गुणज हैं उन पर गोला लगाएं। यानी संख्याएं दे रखी हैं एक तरफ, तो इस तरफ तो संख्याएं दे रखी हैं और इसके आगे जो संख्या दे रखी हैं उनके गुणज लिखने हैं या उनके गोले करने हैं उनके ऊपर। जैसे कि सात है तो सात का भाग किस किस में जाता है वो उसके गुणज है। तो सात का भाग दस में तो जाता है नहीं, बारह में नहीं जाता है, चौदह में जाता है, यानी कि एक गुणज तो हो गया चौदह। फिर सात के पहाड़े में इक्कीस भी आते हैं तो ये भी सात का गुणज है। सात के पहाड़े में अट्ठाईस भी आते हैं तो ये भी सात के गुणज हैं और सात के पहाड़े में पैंतीस आते हैं तो ये भी सात के गुणज है। इस प्रकार से सात के गुणज हो गए हमारे पास चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस और पैंतीस। वैसे ही नौ के देखते हैं तो नौ के पहाड़े में अठारह आते हैं, सत्ताईस आते हैं, छत्तीस आते हैं, पैंतालीस आते हैं और तिरसठ आते हैं। ये सारे क्या हैं, नौ के गुणज हैं। वैसे ही बारह के देखते हैं तो बारह के पहाड़े में बारह आते हैं, चौबीस आते हैं, छत्तीस आते हैं, अड़तालीस आते हैं और साठ आते हैं। ये सारे क्या हैं, बारह के गुणज है। इस प्रकार से सात, नौ और बारह के गुणज हमें प्राप्त हो गए हैं। ये कार्यपत्रक सैंतीस हमारा पूरा हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, सवाल सारे समझ में आए हों तो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जब भी नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा और आप उसका लाभ उठा सकेंगे।